जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with Sumit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं पर्यावरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। आपकी पर्यावरण की टेस्ट सीरीज निरंतर चल रही है। पर्यावरण का पूरा का पूरा कोर्स विस्तृत रूप से आपको पढ़ा दिया गया है, आप प्लेलिस्ट में देखें, ठीक है। और साथ ही आपके शिक्षा शास्त्र के वीडियो भी मिल रहे हैं, बाल विकास के भी आपको मिल रहे हैं और हिंदी पेडागोजी भी कंप्लीट आपको करवा दी गई है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को सभी को लाइक करना है और शेयर करना है, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ना है। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको सर्च करना है टेलीग्राम पर आईएएस स्टडी ट्रिक, ठीक है। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। निम्नलिखित में से कौन सी एयरलाइंस वर्तमान में सेवा में नहीं है? आपका एक टॉपिक है, क्या है? यातायात से संबंधित एक टॉपिक है पर्यावरण में, तो उससे संबंधित भी क्वेश्चन होंगे। कौन सी एयरलाइंस वर्तमान में सेवा नहीं है में नहीं है, तब आपका उत्तर क्या होगा? प्रश्न क्रमांक एक का जो आंसर हो जाएगा वो होगा सी, एयर सहारा, यानी कि विकल्प नंबर जो सी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। 2007 में एयर सहारा ने अपनी सेवा को 1450 करोड़ में जेट एयरवेज को सौंप दिया, तब से ये जो एयर सहारा है ये बंद है, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो उसका सही होगा, ठीक है। बिहार राज्य हेतु पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण के लिए प्राथमिक स्तर के पाठ्यक्रम का निर्माण किसने किया? हमें बताना है प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर। तो किसने किया है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों C S C E R T, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा। State council of education research, ठीक है। इन्होंने क्या किया है? रिसर्च एंड टाइमिंग है ना, training, sorry research and training, तो विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की एक तकनीक है, क्या है? सत्र मूल्यांकन, अर्धवार्षिक मूल्यांकन, निदानात्मक मूल्यांकन, फिर या इकाई मूल्यांकन। प्रश्न क्रमांक तीन का जो उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो होगा अर्धवार्षिक मूल्यांकन, है ना। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की एक तकनीक होती है अर्धवार्षिक मूल्यांकन, आपको याद रख लेना, विकल्प नंबर बी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एक अच्छे परीक्षण की कौन सी विशेषता नहीं है? अच्छे परीक्षण की बताना है और विशेषता नहीं है बताना है। तो प्रश्न क्रमांक चार का उत्तर बताना है, अच्छे परीक्षण की विशेषता, इसका जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा उत्तीर्ण करना, ये नहीं है, विकल्प नंबर डी इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पदार्थ बायोगैस संयंत्र में प्रयोग नहीं होता? बायोगैस संयंत्र में कौन सा पदार्थ प्रयोग नहीं होता? तो आपका उत्तर हो जाएगा मानव मल, है ना, ये नहीं होता, विकल्प नंबर डी इसका सही हो गया बायोगैस में। तो ये चीज याद रखनी है। विश्व में जल संकट का प्रमुख कारण क्या है, सभी को बताना है। चार विकल्प हैं। जल संकट का जो प्रमुख कारण है वो क्या है? तो प्रश्न क्रमांक जग का जो उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो होगा नगरीकरण, यानी कि विश्व में जल संकट का प्रमुख कारण माना जाता है नगरीकरण, याद रख लेना है, है ना।
होता क्या है विश्व में जल संकट का जो प्रमुख कारण है वो नगरीकरण है। नगरीकरण के कारण सीमेंट के जंगल तो खड़े हो रहे हैं, परंतु प्राकृतिक जंगल विलुप्त हो रहे हैं। अतः वर्षा का जो है अभाव जल संकट उत्पन्न कर रहा है। तो नगरीकरण इसका सही हो जाएगा कि नगरीकरण हो रहा है, सीमेंट का उपयोग हो रहा है, जंगल नष्ट हो रहे हैं, तो नगरीकरण इसका हो जाएगा। भारत में प्रथम बायोगैस संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ? प्रश्न क्रमांक सात का उत्तर बताना है। प्रथम जो बायोगैस इंपॉर्टेंट है, प्रथम बायोगैस संयंत्र कहां पर स्थापित हुआ है? तो इसका सही उत्तर होगा पिलानी, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, याद रख लेना है, पिलानी में प्रथम बायोगैस संयंत्र, और कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में। ये बासठ में लगाया गया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट। एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसकी सूर्य से दूरी पर, घनत्व पर, पृष्ठीय ताप पर या फिर त्रिज्या पर। तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो होगा पृष्ठीय ताप पर। एक नक्षत्र के का रंग निर्भर करता है पृष्ठीय ताप, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हमारे देश में वन महोत्सव दिवस मनाया जाता है तो कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वन महोत्सव दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका सही उत्तर होगा एक से सात जुलाई। एक से सात जुलाई तक वन महोत्सव जो है मनाया जाता है। सभी लोगों को याद रख लेना, विकल्प नंबर बी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया जाता है? प्रश्न क्रमांक 10 का उत्तर बताओ। सभी को पता है कि पर्यावरण विश्व पर्यावरण दिवस जो मनाया जाता है वो 5 जून को मनाया जाता है। और आपको पता होगा स्टॉकहोम सम्मेलन, स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था 1972 में, और इस 1972 में इस पर्यावरण सम्मेलन को मनाए जाने की घोषणा हुई और 1972 में ये घोषणा हुई थी। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जो पर्यावरण विश्व पर्यावरण दिवस है ये कब से मनाना प्रारंभ हुआ, तब आपका उत्तर होगा 1974 से। ठीक है, और एक घोषणा किसने की थी? तो आपका उत्तर होगा यूएनईपी, यूएनईपी ने की थी। और यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है? तो आपका उत्तर होगा नैरोबी, जो कि केन्या की राजधानी है। तो इतने सारे क्वेश्चन यहां से आपके क्लियर होते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है दोस्तों वो क्या है? एनसीटीई, एनसीटीई का उद्देश्य क्या है? प्रश्न क्रमांक 11 का सभी को लिखना है, है ना, जल्दी से बताना है। और ऐसे ही वीडियो बहुत सारे आएंगे दोस्तों जो आपके पर्यावरण से संबंधित होंगे, तो आपसे पुनः निवेदन करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एनसीटीई का उद्देश्य आपको बताना है, प्रश्न क्रमांक 11 का उत्तर बताना है। तो इसका सही उत्तर होगा शिक्षालयों में शिक्षा स्तर बनाए रखना, ये एनसीटीई का मुख्य उद्देश्य होता है। बी नंबर इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा रासायनिक उर्वरक का उदाहरण नहीं है? रासायनिक उर्वरक का हमें बताना है, तो यूरिया है, फास्फेट है, पोटास भी है, लेकिन जो कंपोस्ट नेचुरल गैस होता है वो रासायनिक उर्वरक का उदाहरण नहीं माना जाता, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, जो गोबर पत्तों आदि को सड़ाकर बनाई जाती है वो कंपोस्ट गैस हो, गैस हो, जो होती है तो वो क्या नहीं मानी जाती, रासायनिक उर्वरक नहीं मानी जाती। सीएनजी का ईंधन के रूप में किसमें इस्तेमाल किया जाता है? तो सभी लोगों को पता है, क्या पता है कि वाहनों में भी किया जाता है, उद्योगों में भी किया जाता है। तो विकल्प हमारा एक है वाहनों एवं उद्योगों में, तो विकल्प नंबर डी इसका सही हो जाएगा। वाहनों एवं उद्योगों में सीएनजी ईंधन का जो है ईंधन के रूप में इस्तेमाल होता है, तो डी इसका सही होगा। एलपीजी किसका संक्षिप्त रूप है? अब आपको बताना है दोस्तों, कई बार पूछा गया है एलपीजी जो होता है वो किसका संक्षिप्त रूप होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। विकल्प नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का यहाँ पर संकलन है, सभी लोग पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़े। पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन से कौन सा राज्य जुड़ा है? चिपको आंदोलन सभी लोग जानते हैं, और वो राज्य कौन सा है? तो वो राज्य दोस्तों उत्तराखंड, यानी कि जो विकल्प नंबर सी होगा। अब यहां पर आया है उत्तराखंड, तो उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून। और अगर आपसे पूछा जाता है कि वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है, राष्ट्रीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तब आपका उत्तर होगा देहरादून में। और एक और क्वेश्चन बनता है कि राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान संस्थान कहाँ है, तो यहां पर आपका कंफ्यूजन होता है दोस्तों, पर्यावरण अनुसंधान संस्थान और वन अनुसंधान संस्थान। तो वन अनुसंधान संस्थान कहां पर है? देहरादून में, और पर्यावरण अनुसंधान संस्थान है तो नागपुर में है। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। बायोडीजल तैयार किया जाता है, तो चार विकल्पों में से जल्दी बताना है। प्रश्न क्रमांक 16 का आंसर लिखना है। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा जेट्रोपा से। बायोडीजल जो तैयार किया जाता है वो जेट्रोपा से, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा की देखभाल करती है? तो कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, सभी लोगों को बताना है, जल्दी बताना है। प्रश्न क्रमांक 17 का उत्तर बताना है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों डब्ल्यू एच ओ, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही होगा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। और 7 अप्रैल को हम क्या मनाते हैं? विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाते हैं। और ये डब्ल्यू एच ओ है, ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है और ये अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा की देखभाल करती है। आपको याद रख लेना है और आपको उत्तर बताना है एक डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है, आप कमेंट में बताएंगे सभी लोग। धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? प्रश्न क्रमांक 18 का उत्तर बताना है। धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? बिटुमिन को, मेटालाइड को, बॉक्साइट को या फिर अयस्क को। धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? प्रश्न क्रमांक 18 का उत्तर हमें बताना है। इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? धातुमय प्रस्तर कहा जाता है अयस्क। अयस्क मतलब विकल्प नंबर डी इसका सही होगा, ठीक है। अब आपको बताना है दोस्तों सीएनजी का संक्षिप्त रूप। सीएनजी किसका संक्षिप्त रूप है आपको बताना है, जल्दी से लिखना है। और हमने पहले भी पढ़ लिया कि वाहनों और उद्योगों में सीएनजी का प्रयोग किया जाता है। 19 का उत्तर सभी लोग बताएंगे, उत्तर क्या हो जाएगा? तो उत्तर का होगा कंप्रेस्ड नेचुरल गैस इसका जो है फुल फॉर्म होता है, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही होगा। अगर वीडियो आपके 10% भी काम का है, 10% भी ज्ञान इस वीडियो से आपको मिल रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों। ऐसे अनेकों वीडियो आपको आएंगे और आपको बहुत सारा ज्ञान दे करके जाएंगे। हमारा चैनल बस इसलिए समर्पित है आपको कि आपको पर्यावरण या कोई भी सब्जेक्ट हो या वर्ग 3 या सीटीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो आप तक उचित ज्ञान पहुंचे और सकारात्मक ज्ञान आप तक पहुंचे। सैटेलाइट स्टेलेक्टाइड, स्टेलेक्टाइड एवं स्टेलेगमाइड में निक्षेपण होता है तो किस चीज का होता है? सिलिका का, मैग्नीशियम का, मैग्नीशियम कार्बोनेट का, कैल्शियम कार्बोनेट का या सोडियम कार्बोनेट का। तो 20 का उत्तर सभी लोगों को बताना है। 20 का जो उत्तर होगा वो क्या होगा, जल्दी जल्दी से फटाक से लिखें। इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर सी, कैल्शियम कार्बोनेट का। ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। जिनसे भी उत्तर बनते हैं वो विकल्प number A B C D इस प्रकार से उत्तर बताते जाएं। अच्छा लगता है जब आप लोग उत्तर बताते हैं और बताते हैं कि सर हमने 50 में से 40 प्रश्न कवर किए और जो है 25 प्रश्न सही बताए हैं, तब बहुत अच्छा लगता है कि इतने अच्छे क्वेश्चन जो है आप पढ़ रहे हैं। परम तापक्रम पैमाना कौन सा है? जो दोस्तों हम तापक्रम में पढ़ते हैं, कभी सेल्सियस, कभी फ़ारेनहाइट, कभी केल्विन, तो आपको बताना है कि जो परम तापक्रम पैमाना माना जाता है वो कौन सा माना जाता है। तब आपका उत्तर होता है केल्विन, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से भोजन बनाने का कौन सा तरीका अच्छा है? सभी लोग बताएंगे। अब भोजन बनाना, भोजन तो बहुत सारे लोग बताने बनाते होंगे, लेकिन भोजन बनाने का जो तरीका सबसे अच्छा है वो क्या है? चार विकल्प में से जल्दी से हमें बताना है, तो सीख लेना सभी लोग जिनसे नहीं बनता है। उत्तर हो जाएगा इसका डी, सब्जियों को अच्छी तरह से धोना और फिर काटना, ये जो है इसका अच्छा तरीका माना जाता है। यदि आप रेलगाड़ी द्वारा अहमदाबाद गुजरात जाएं तो आपको रेलवे स्टेशन पर अधिकतर बेचने वाले खाने की कौन सी चीजें बेचने बेचते मिलेंगे। इस प्रकार से क्वेश्चन भी आपके जो यातायात से संबंधित हैं वो पूछे जाएंगे। तो जल्दी से बताओ प्रश्न क्रमांक 23 का उत्तर क्या हो जाएगा। तो अधिकांश लोगों का उत्तर आ रहा है ढोकला चटनी नींबू वाली चावल। अगर आप कहाँ जा रहे हो? गुजरात, अहमदाबाद गुजरात, तो इस प्रकार की जो है मिलेंगी, तो सभी को याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? जल्दी बताओ, हमने पढ़ भी लिया है पहले, तो ये अब संबंधित है दोस्तों उत्तराखंड। उत्तराखंड यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, उत्तराखंड से संबंधित है। अब आपका एक क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है, कक्षा पांचवी की एनसीईआरटी की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में प्रत्येक पाठ के अंत में एक खंड को शामिल किया जाता है, किया गया है। हम क्या समझें, हम क्या समझें? यह सुझाव दिया गया है कि इस खंड में शामिल प्रश्नों के उत्तरों का सही या गलत के रूप में आकलन नहीं किया जाएगा। यह परिवर्तन इसलिए किया गया क्योंकि आपके चार विकल्प हैं, जल्दी से बताओ। इस स्तर पर बच्चे सही उत्तर नहीं लिख सकते। यह आकलन में शिक्षकों की सुविधा बढ़ाता है। यह जानने में शिक्षक की सहायता करता है कि बच्चे कैसे सीख रहे हैं। यह आकलन में विषय निष्ठता को कम करता है। तो आपका जो उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों विकल्प नंबर सी, यानी कि यह जानने में शिक्षक की सहायता करता है कि बच्चे कैसे सीख रहे हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में रचनात्मक आकलन खाली स्थान को शामिल नहीं करता। रचनात्मक आकलन बताना है हमें, तो किसको शामिल नहीं करता? 26 का आंसर सभी लोगों को बताना है कमेंट में, सभी लोग बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने व्हाट्सएप और फेसबुक अपने मित्रों तक शेयर जरूर करें दोस्तों। 26 का जो आंसर हो जाएगा वो होगा डी, यानी कि शिक्षार्थियों की ग्रेडिंग और रैंकिंग को शामिल नहीं करता, है ना। अगला क्वेश्चन है, नीचे लोगों के कुछ क्रियाकलाप दिए हैं, आपको बताना है इन क्रियाकलापों में खानों का उत्खनन, खुदाई, बांधों का निर्माण, बाजार में बेचने के लिए पत्तियां एवं जड़ी बूटी इकट्ठी करना, बांस से टोकरी बनाना, गिरते हुए पत्तों से पत्तल बनाना। अब इन विकल्पों में से आपको क्या चुनना है कि वह क्रियाकलाप कौन से हैं जो जंगलों के गायब होने के लिए जिम्मेदार हैं। तो ये कूट यहाँ पर दिया है, इन कूट में से हमें उत्तर बताना है, तो जल्दी से उत्तर लिखना है। 27 का आंसर जो होगा वो क्या होगा, सभी का आंसर आना चाहिए, उत्तर इसका सही हो जाएगा दोस्तों बी, एक तथा दोनों, मतलब एक तथा दो। बांधों का निर्माण हो तब भी जंगल नष्ट होते हैं, खानों का उत्खनन हो तब भी जंगलों का विनाश होता है, तो एक और दो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न देखते हैं दोस्तों। आपको वीडियो कैसा लग रहा है जरूर बताएं कमेंट में, और बहुत सारे जो विस्तृत अध्ययन के वाले वीडियो हैं वो जरूर पढ़ें, और आपका ये जो अभ्यासक्रम है निरंतर चलेगा। कांसे के बारे में सही कथन चुनिए। कांसा आप समझते होंगे एक धातु है कांसा, और कांसे के बारे में हमें सही कथन बताना है। जल्दी जल्दी से कमेंट विकल्प पढ़ो और उत्तर बताओ, फटाक से बताना है। 28 का आंसर बताना है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, वो होगा ए। ए यानी कि जो विकल्प नंबर दो और तीन है वो इसका सही कथन हो जाएगा। दो कांसे को तांबा तथा टिन से पिघलाकर तैयार किया जाता है। कांसा अत्यंत मजबूत होता है और इससे तोप तथा मूर्ति बनाई जाती हैं। तो ए दो और तीन इसका सही हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस का होगा ए। अगला क्वेश्चन है, विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, ओजोन के बारे में सभी लोग जानते हैं। ओजोन परत है जो सूर्य से आने वाले पराबैंगनी किरणों को हमें मतलब धरती पर आने से रोकती है, और ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, तब आपका उत्तर होगा कि 16 सितंबर को मनाया जाता है। तो इसका विकल्प नंबर बी इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में कौन सी संस्था वन्य जीवन संरक्षण के प्रति समर्पित है? सभी का कमेंट आना चाहिए। प्रश्न क्रमांक 30 का उत्तर सभी लोग बताएंगे, कौन सी संस्था है जो वन्य जीवन संरक्षण के प्रति समर्पित है? तो 30 का जो उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा, वो होगा दोस्तों सी, यूनेस्को, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही होगा। वन्य जीवों सहित संपूर्ण प्रकृति के संरक्षण के लिए समर्पित International Union for Conservation of Nature, मतलब I C I U C N, I U C N, ये जो संस्था है वन्य जीवों के प्रति समर्पित है और इसकी स्थापना यूनेस्को के यूनेस्को के पहले महानिदेशक सर जूलियन हक्सले की पहल पर हुई थी और 1980 में आई you C N ने संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम वर्ल्ड वाइड फंड तथा यूनेस्को के साथ मिलकर विश्व पर्यावरण संरक्षण रणनीति भी तैयार की थी। तो आई you C N आपका उत्तर होगा, जो कि एक संयुक्त रूप से यूनेस्को द्वारा स्थापित एक संस्था है, तो आपका उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सी, ठीक है। ऊर्जा नवीनीकरण का स्रोत है क्या है? कोयला, पौधे, पेट्रोलियम या फिर यूरेनियम। तो ऊर्जा नवीनीकरण का जो स्रोत माना जाता है वो माना जाता है पौधे, यानी कि जो विकल्प नंबर 31 का हो जाएगा वो क्या होगा? सी। बहुत बढ़िया। एटीएम का पूरा नाम बताना है। एटीएम बहुत सारे लोग यूज करते हैं, लेकिन आपको पूरा नाम बताना है। उत्तर क्या हो जाएगा? 32 का आंसर बताना है। इसका सही उत्तर होगा ऑटोमेटेड टेलर मशीन, यानी कि जो विकल्प नंबर एक है वो इसका सही होगा, ठीक है। कंप्यूटर के माध्यम से भेजे जाने वाले संदेश को क्या कहते हैं? सभी लोग बताएंगे। कंप्यूटर सभी चलाते हैं, मोबाइल सभी चलाते हैं, इनके माध्यम से जो संदेश भेजे जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? ईमेल, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही होगा। निम्नलिखित में से किसका वेग अधिकतम है? वेग बताना है, हवा का, ध्वनि का, जलधारा या फिर प्रकाश का। तो किसका वेग होता है जो अधिकतम होता है? 34 का आंसर बताना है। तो इसका सही जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रकाश का, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही होगा, ठीक है। और आपको बताना है कि इसका वेग कितना होता है प्रकाश का, तो तब आपका होगा तीन लाख, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड इसका वेग होता है। ये चीज भी याद रखनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सौर सेल द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है? सौर सेल आप सभी को पता होगा, सौर सेल पैनल आपने देखे होंगे। सौर सेल सभी को पता है कि सौर सेल द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। रासायनिक ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा या फिर चुंबकीय ऊर्जा। सभी को पता है जो सौर सेल होता है वो सूर्य से आने वाली जो किरणें होती हैं, सूर्य से आने वाले प्रकाश से क्या होता है, ये विद्युत ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा में जो है ये परिवर्तित करता है। सौर सेल द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? तो प्रकाश ऊर्जा को, प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में जो है परिवर्तित किया जाता है। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, पदार्थ की किस अवस्था में अणुओं के मध्य की दूरी न्यूनतम है? सभी को कमेंट में लिखना है, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी से उत्तर बताना है। प्रश्न क्रमांक 36 का, 35 का उत्तर बता, 36 का बताना है, पदार्थ की किस अवस्था में अणुओं के मध्य की दूरी न्यूनतम होती है, तो किस अवस्था में होती है? 36 का जो आंसर हो जाएगा वो आपका आंसर होगा दोस्तों क्या होगा? 36 का सभी लोगों ने बता दिया, ठोस है ना, ठोस अवस्था में है ना। घड़ियाल प्रोजेक्ट किस नदी पर स्थापित है? 37 का आंसर सभी को बताना है, गंगोत्री, कृष्णा, चंबल या फिर कावेरी। तो घड़ियाल प्रोजेक्ट जो है वो चंबल नदी पर है, और चंबल नदी जो है मध्य प्रदेश की जानापाव पहाड़ी से। अगर आपसे पूछा जाएगा कि आपको मैं पूरी पहाड़ियां भी पढ़ाऊंगा, है ना, किस पर्वत की कौन सी सर्वोच्च चोटी है ये भी आपको पढ़ाऊंगा, साथ ही आपके पर्यावरण से संबंधित जो अभ्यारण्य है वो भी आपको पढ़ाऊंगा, नदियों को भी पढ़ाऊंगा। और ये जो जानापाव पहाड़ी है यहाँ से इसका उद्गम होता है चंबल नदी का, और चंबल नदी पर गांधी सागर डैम और जवाहर सागर डैम ये डैम बने हुए हैं, तो सभी को याद रख लेना है। और इसमें घड़ियाल प्रोजेक्ट भी चल रहा है चंबल नदी में। पके हुए चावल रेफ्रिजरेटर में अपेक्षाकृत कम लंबे समय तक परिरक्षित किए जा सकते हैं, क्योंकि क्यों किए जा सकते हैं? 38 का आंसर सभी लोगों को बताना है। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ए, कम तापमान पर रोगाणु निष्क्रिय हो जाते हैं, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है 38 का बताना है। 38 का सभी लोग बताएंगे। यहाँ पर शायद इसका कूट दिया हो, प्रश्न क्रमांक 38 का उत्तर बताना है। तो 38 का अधिकांश लोग जो बता रहे हैं वो बता रहे हैं ए कि जो है कम तापमान पर रोगाणु क्या हो जाते हैं, निष्क्रिय हो जाती है, सही होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, नींबू साधारण पानी में डूब जाता है लेकिन नमकीन पानी में तैरता रहता है, क्योंकि क्यों? जल्दी बताओ। प्रश्न क्रमांक उनतालीस का, नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है, साधारण पानी का घनत्व नमकीन पानी के घनत्व से अधिक होता है, नींबू का घनत्व नमकीन पानी में अधिक हो जाता है या नींबू का घनत्व नमकीन पानी में कम हो जाता है। तो प्रश्न क्रमांक 39 का सभी लोगों को उत्तर बताना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इसका सही जो उत्तर होगा नमकीन पानी का घनत्व साधारण पानी के घनत्व से अधिक होता है, ये चीज आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, किसके नेतृत्व में चिपको आंदोलन को बल मिला? जल्दी से कमेंट में लिखना है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है और अनेकों बार जब भी पर्यावरण का नाम आता है तो चिपको आंदोलन जरूर सभी को याद होनी चाहिए। 40 का जो उत्तर हो जाएगा प्रश्न क्रमांक तो वो हो जाएगा डी, यानी कि सुंदरलाल बहुगुणा। नर्मदा बचाओ आंदोलन से संबंधित थी कौन? मेधा पाटकर। ये चीज भी आपको याद रखनी है, ठीक है। एक किसान दानों को भूसे से अलग करना चाहता है, जिस प्रक्रिया से यह किया जा सकता है वह प्रक्रिया कौन सी कहलाती है? 41 का उत्तर बताना है। तो वह जो प्रक्रिया कहलाती वो कहलाती थ्रेसिंग, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्राथमिक स्तर पर आकलन में शामिल होना चाहिए, क्या शामिल होने चाहिए? शिक्षक द्वारा सतत और आसंरचनात्मक तरीके से किए गए अवलोकन को बच्चों और अभिभावकों के साथ बांटना, प्रत्येक सप्ताह औपचारिक परीक्षाएं और खेल तथा उन्हें प्रगति पत्र में दर्ज करना, अर्धवार्षिक और वर्ष के अंत में वार्षिक परीक्षाएं, छोटे बच्चों को उत्तीर्ण अथवा अनुत्तीर्ण की श्रेणी के अंतर्गत आंकने के लिए प्रत्येक सप्ताह गृह कार्य और कक्षा कार्य। तो 42 का आंसर सभी लोगों को बताना है। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों विकल्प नंबर ए, विकल्प नंबर ए इसका सही हो जाएगा। बहुत बढ़िया, आप सभी लोग उत्तर बता रहे हैं, अच्छा लगता है। एक उदासीन पिंड होता है तो कौन सा होता है? एक उदासीन पिंड बताना है, 43 का आंसर बताना है। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों कोई आवेश नहीं होता, है ना। एक उदासीन पिंड में कोई आवेश नहीं, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही होगा, ठीक है, डी नंबर का। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी विलयन का पीएच 2 है तो यह क्या है? दुर्बल अम्ल है, प्रबल अम्ल है, दुर्बल क्षार है या प्रबल क्षार है? तब आपका उत्तर होगा दोस्तों ये प्रबल अम्ल है, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, एक ताजा अंडा शुद्ध पानी में डूब जाता है लेकिन नमक के संतृप्त विलयन में तैरता है, इसका कारण क्या है? 45 का उत्तर बताना है, जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे 45 का आंसर क्या होगा। फटाफट से जितने भी साथी हैं सभी लोग लाइक जरूर कर देना, ऐसी टेस्ट सीरीज आपकी कई टेस्ट सीरीज आएंगी। इसका सही उत्तर हो जाएगा नमक के पानी का उच्च घनत्व, विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भोजन पकाते समय कभी कभी बर्तन के पैंदे की बाहरी सतह काली हो जाती है, इसका अर्थ क्या है? भोजन अधिक पक गया, बर्तन स्टील का बना है, ईंधन पूर्ण रूप से नहीं जल रहा या प्रयुक्त ईंधन गैर परंपरागत है। तो 46 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सभी का आंसर आनी चाहिए। इसका सही उत्तर हो जाएगा वो सी, ईंधन पूर्ण रूप से नहीं जल रहा, विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन, एक गेंद किसी वेग से ऊपर की ओर उछाली जाती है, यह 50 मीटर तक जाकर फेंकने वाले के पास पुनः लौट आती है, तो इसके द्वारा तय की गई कुल दूरी 50 मीटर है, इसका कुल विस्थापन 100 मीटर है, या फिर आपको बताना है क्या होगा, इसका कुल विस्थापन शून्य है, इसके द्वारा तय की गई जो दूरी है वो 120 मीटर है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा सी, यानी कि इसका कुल विस्थापन है वो शून्य है, सी नंबर इसका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, यदि एक चुंबक की छड़ को लंबाई से चार टुकड़ों में काटा जाए तो ध्रुवों की कुल संख्या होगी कितनी होगी? ये चुंबक छड़ है और इसको चार टुकड़ों में हमें काटना है तो इसके जो ध्रुव हैं इनकी संख्या कितनी होगी? तो इसके एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, तो आठ इसका उत्तर सही हो जाएगा, विकल्प नंबर सी। ठीक है, अब यहां पर कंफ्यूज नहीं होना, चार टुकड़ों में काटना है मतलब इस छड़ को आप तीन बार काटेंगे तो एक टुकड़ा, दो टुकड़ा, तीन टुकड़ा और चार टुकड़ा ये इसके हो जाएंगे। तो इस प्रकार से कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि कंफ्यूज हो जाते कुछ लोग। इनकी अठारह सौ उनसठ की पुस्तक on the origin of species में इनके प्राकृतिक चयन संबंधी शोध का विवरण है। यह उद्भव जीव विज्ञान में मील का पत्थर है। इस पुस्तक के रचयिता कौन है? 49 का उत्तर हमें बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा? तो 49 का जो उत्तर हो जाएगा द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के जो लेखक माने जाते हैं वो चार्ल्स डार्विन, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शहर में स्वायत्तशासी निकाय के रूप में नगर निगम नहीं है? 50 का आंसर बताना है, तो इसका सही उत्तर होगा सोनीपत, इसका सही होगा। फ़ारेनहाइट पैमाने पर पानी का क्वथनांक खालिस्तान अंश फ़ारेनहाइट होता है, जल्दी बताओ। 100 का, 80, 212 या 32? 51 का उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर होगा 212, यानी कि सी नंबर इसका सही होगा। ठीक है, 212 अंश फ़ारेनहाइट होता है। अगला क्वेश्चन है, इंद्रधनुष में रंगों का क्रम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट 52 का आंसर हमेशा पूछा जाता है, जल्दी से उत्तर लिखना है। उत्तर क्या हो जाएगा? इंद्रधनुष में रंगों का जो क्रम माना जाता है वो क्या माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा बैगनी, नील जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। ठीक है, ये तो क्लियर है कि इंद्रधनुष में रंगों का क्रम सबसे पहले बैगनी आता है, ठीक है, और लास्ट में लाल आता है। तो यहाँ से भी बहुत सारी समस्याएं हल हो जाएंगी। दो विकल्प तो आपके यहाँ से कट जाएंगे, अब दो में से एक का चयन आपको करना होता है तो आप लगा लेंगे। तो पहले बैगनी और अंत में लाल, इस प्रकार से। लोहे की छड़ को एक सिरे से गर्म करने पर उसका दूसरा सिरा भी गर्म हो जाता है, इस तरह इस प्रकार के पदार्थ को कहते हैं तो क्या कहते हैं? 53 का आंसर सभी लोगों को आना चाहिए। क्या हो जाएगा? 53 का सभी लोग बताएंगे। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऊष्मा का अच्छा सुचालक, यानी कि ए नंबर जो है वो इसका सही होगा, है ना। अगला क्वेश्चन है, एक गिलास पानी में चुटकी भर नमक घोल दिया जाए तो जल का स्तर क्या होता है? 54 का उत्तर बताना है। 54 का उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर होगा दोस्तों एक समान रहेगा, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही होगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है, कच्चे तेल का उपयोग किया जाता है तो बताओ क्या, क्यों, किस लिए किया जाता है? 55 का उत्तर बताना है। 55 का आंसर क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा प्लास्टिक बनाने में, औषधियों में, डामर बनाने में, पेंट या डी। डी इसका सही होगा इनमें सभी में। ठीक है, 56 का आंसर वन अधिकार अधिनियम 2006 का मूल उद्देश्य क्या है? 56 का आंसर सभी लोगों को बताना है। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा दोस्तों 56 का सभी ने जो उत्तर बताया वो बताया डी, यानी कि पारंपरिक रूप से वनों में रहने वाले समुदायों के अधिकारों को मान्यता देना, ये जो है इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दूध का पाश्चरीकरण कैसे किया जाता है? हमें 57 का आंसर बताना है, जल्दी बताओ दूध का पाश्चरी पाश्चरीकरण कैसे किया जाता है? 57 का सभी लोग उत्तर बताएंगे तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सभी लोगों का आंसर फटाफट आने चाहिए। इकहत्तर अंश सेंटीग्रेड पर 15 सेकंड तक या बासठ अंश सेंटीग्रेड पर 32 मिनट तक गर्म करके पाश्चरीकरण जो है किया जाता है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, असम का प्रसिद्ध एक सींग वाले गेड़े वाला वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो 58 का आंसर क्या हो जाएगा? मानस, गिर जंगल, कांजीरंगा या कान्हा किचली। तो एक सींग वाले गेड़े वाला जो वन्य जीव है वो कांजीरंगा, यानी कि जो बी नंबर है। और अगर एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता कि मध्य प्रदेश में ब्रेडरी प्रजाति का जो बारहसंगा है वो किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है, तब आपका उत्तर होगा कान्हा किचली। ठीक है, तो इन सारे क्वेश्चनों को आपको याद रखना है। भूकंप की तीव्रता नापने का यंत्र कौन सा है? 59 का उत्तर हमें बताना है। इसका सही उत्तर होगा सीस्मोग्राफ, बी नंबर इसका सही हो जाएगा, सभी को पता है। वायुमंडल की सबसे निचली परत का नाम क्या है? 60 का उत्तर बताना है। 60 का उत्तर क्या हो जाएगा? वायुमंडल की सबसे निचली परत का नाम है क्षोभ मंडल, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? 61 का आंसर हमें बताना है। 61 का जो आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? निरंतर मूल्यांकन होते रहने से शिक्षार्थियों में परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं होता, यानी कि जो सी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में निन्यानवे प्रतिशत भाग पर किन दो गैसों का विस्तार है? तो 62 का आंसर बताना है। उत्तर हो जाएगा ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन का। निन्यानवे प्रतिशत भाग पर जो है विस्तार है, बी नंबर इसका सही होगा। 63 का है, वायुदाब नापने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है? सभी को पता है। उत्तर क्या हो जाएगा? वायु दाब नापने वाला जो यंत्र है वो क्या है? बैरोमीटर, ए नंबर इसका सही होगा। ठीक है, निम्न में से कौन सा रसायन आम पकाने में प्रयोग होता है? मोस्ट इंपोर्टेंट, चौसठ का उत्तर सभी को बताना है। उत्तर होगा कैल्शियम कार्बाइड, सी नंबर इसका सही होगा। इसका जो प्रयोग होता है वो आम पकाने में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नेहा कक्षा पांच के ईवीएस विषय में नीचे दी गई हुई मूल्यांकन तकनीक का प्रयोग करती है। तो जल्दी बताना है, 65 का उत्तर बताना है। उत्तर हो जाएगा ए, ए मतलब हो जाएगा एक और चार, हस्तसिद्ध क्रियाकलापों का मूल्यांकन और मौखिक परीक्षा इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों आज हमने इतने प्रश्नों पर चर्चा की और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। आप सभी को लाइक जरूर कर देना है। अगला जो हमारा वीडियो आएगा टेस्ट सीरीज पर्यावरण का मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर आएगा, जिसमें हम बहुत सारे प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्ले लिस्ट में जरूर देखें, बहुत सारे वीडियो आपके लिए उपलब्ध हैं। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।